hlw friends, तो आज हम देखने वाले हैं class 12 chemistry जो हैलो एल्केन तथा हैलो एरीन देख रहे हैं, उस पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन जिसका नाम है डिहाइड्रोहैलोजनीकरण। तो ये हैलो एल्केन पे होती है आपकी डिहाइड्रोहैलोजनीकरण अभिक्रिया, या आप कह सकते हो विहाइड्रोहैलोजनीकरण अभिक्रिया, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है। तो चलिए भाई इसको देख लेते हैं डिहाइड्रोहैलोजनीकरण अभिक्रिया को। तो क्या होती है ये देखो, एकदम आसानी से देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना क्या है, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखना, पूरी मेरी गारंटी कि आपको समझ में आएगा। क्या कह रहा है, किसी अभिकारक अणु में एच एक्स मतलब हाइड्रोजन हैलाइड, एक्स क्या है आपका हैलोजन है, ठीक है, हैलोजन, तो हैलोजन, तो हाइड्रोजन हैलाइड अणु के ओ एच एल्कोहलिक की उपस्थिति में पृथक हो जाता है, इस अभिक्रिया को डिहाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया कहते हैं, या आप विहाइड्रोजनीकरण मतलब डी भी लग सकता है या यहाँ पे वी हाइड्रोजनी, ठीक है। तो वही बात है, दोनों रिएक्शन आपको किसी नाम से मिल जाए तो वही है, ठीक है। तो देखो इसको हम कैसे करेंगे, आपको करना क्या है, किसी अभिकारक अणु में हाइड्रोजन हैलाइड, आपको कोई हाइड्रोजन हैलाइड लेना है, मतलब इस पे मान लो हम लोग ले रहे हैं एथिल ब्रोमाइड को, C two H five B R, हम लोग एग्जाम्पल के तौर पर किसको ले रहे हैं, C two H five B R को। तो देखो अगर इसका स्ट्रक्चर हम लोग खोले तो कैसे हो जाएगा, ये सी सी कार्बन, ठीक है, दोनों यहाँ पे आपको क्या पांच हाइड्रोजन लगाने, एक हाइड्रोजन ये लगाया, एक हाइड्रोजन ये लगाया, तीन हाइड्रोजन हो गए, एक चार हाइड्रोजन हो गए, ठीक है। इसी प्रकार एक हाइड्रोजन यहाँ लगा लो, अब बचा क्या बी आर, तो बी आर लगा लो, ठीक है। पांच हाइड्रोजन लगा रहे थे, C two H five B R है, देख सकते हो C two H five B R, पाँच हाइड्रोजन लगा रहे थे, हमने पांच हाइड्रोजन लगा लिए। अब इसकी क्रिया किससे करनी है, हमसे कह रहा है के ओ एच एल्कोहली से, तो सिंपली आपको करना क्या है, के ओ एच एल्कोहली से इसकी रिएक्शन कर देनी, तो जिससे बनेगा क्या यहाँ पे, देखो यहाँ पे क्या बनेगा, कह रहा है के ओ एच एल्कोहली की उपस्थिति में, ठीक है, हाइड्रोजन हैलाइड अणु के ओ एच एल्कोहली की उपस्थिति में आपको पृथक करना है, मतलब हाइड्रोजन हैलाइड पृथक करना है। देख सकते हो जैसे हाइड्रोजन हैलाइड, हाइड्रोजन ब्रोमाइड है, तो ब्रोमाइड क्या है आपका हैलाइड ही तो है, मतलब हैलोजन ही तो है, आपको हाइड्रोजन हैलाइड हटाना है। तो देखो सॉरी, हाइड्रोजन हैलाइड था, हमने हैलो एल्केन बता दिया था, ठीक है। हैलो एल्केन आपका ये है, ठीक है, ये वाला, ये आपका क्या है हैलो एल्केन, और ये क्या है हाइड्रोजन हैलाइड, हाइड्रोजन ब्रोमाइड, ठीक है। तो देखो हाइड्रोजन हैलाइड जो है इसको आप हट को हटाना है इसके ओ एच की उपस्थिति के कारण, तो कैसे हटेगा, देखो आपका ये जो के बी आर हो जाएगा, ठीक है, देख सकते हो यहाँ से के बी आर निकलेगा, और ये जो हाइड्रोजन है आपका ये ओ एच को लेकर निकल जाएगा, ठीक है, जिससे यहाँ पे बनेगा क्या, देखो जब आपका के बी आर बाहर निकल जाएगा, ठीक है, के बी आर निकल गया और क्या निकला, जल निकल गया, ठीक है, तो बचेगा क्या, वही लिख देना आपको, देखो एच सी एच, ठीक है, यहाँ पे क्या बचा सी, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच, ठीक है। आप देखो ये एच और बी आर तो निकली गए, अब यहाँ पे बॉन्ड लगाना है आपको, कितने बॉन्ड लगाओगे यहाँ पे ये आपको देखना है। तो हम कैसे देखेंगे, आपको एक चीज़ याद रखना है, कार्बन के पास होते हैं चार बॉन्ड, कितने बॉन्ड होते हैं चार, तो वो चार ही बनाता है ना, चार बॉन्ड से कम बनाता है ना चार बॉन्ड से ज़्यादा। यहाँ पे देखो कार्बन के पास कितने बॉन्ड है, एक और एक दो, यहाँ पे कार्बन पर एक और एक दो, यहाँ पे गिने तो हर कार्बन, इस कार्बन के पास एक दो तीन चार, इस कार्बन पर एक दो तीन चार, तो चार बॉन्ड यहाँ बना रखे थे। हमें यहाँ भी चार बनाना है। अभी कितने कितने, दो दो। अगर हम यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दे तो आप कितने हैं कार्बन के गिनो, एक दो दो चार, यहाँ एक दो दो चार। तो देख सकते हो आपको बस बॉन्ड लगाना कैसे, अगर यहाँ पे हाइड्रोजन ना होता तो कार्बन एक ही बॉन्ड बना रखता, तो हम यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लगा देते। मतलब आपको करना क्या है, कार्बन के हमेशा चार बॉन्ड बनाने, इससे आप देख सकते हो ना कभी ज़्यादा करना, ट्रिपल लगा दोगे तो पाँच हो जाएंगे तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो इस पर होता क्या है देखो, एक बार फिर से पढ़ लो। थ्योरी कह रहा था किसी अभिकारक अणु में, कोई आपको अभिकारक अणु में हाइड्रोजन हैलाइड अणु के ओ एच एल्कोहलिक की उपस्थिति में पृथक करने की अभिक्रिया है डिहाइड्रोहैलोजनीकरण या विहाइड्रोहैलोजनीकरण कहलाती है। तो हमने हैलो एल्केन लिया, ये हैलो एल्केन पर होती है, ठीक है। एथिल ब्रोमाइड ले लिया, ठीक है, एथिल ब्रोमाइड लिया, इसकी क्रिया किससे की, के ओ एच एल्कोहली से, जिससे कहा गया हाइड्रोजन हैलाइड अणु के ओ एच एल्कोहली की उपस्थिति में पृथक हो जाता है, मतलब अलग हो जाता है। तो इसकी उपस्थिति में क्या हुआ, हाइड्रोजन हैलाइड, ठीक है, हाइड्रोजन हैलाइड क्या हुआ, इसकी उपस्थिति में अलग हो गया, देख सकते हो के बी आर और एच टू ओ निकल गया और आपका बन क्या गया, एल्कीन। आप सीधा सीधा ये भी कह सकते हो, इस परिभाषा पे ये भी लिख सकते हो कि हैलो एल्केन से एल्कीन पहुंचना आपका क्या कहलाता है, हैलो एल्केन से कहाँ पे पहुंचता है, एल्कीन में। हैलो एल्केन से कहाँ पे ये कन्वर्जन करता है हमारा, हैलो एल्केन से हमें कहाँ ले जाता है, एल्कीन के पास। तो ये अपक्रिया हमारी क्या कहलाती है, डिहाइड्रोहैलोजनीकरण अभिक्रिया। वो भी किसकी उपस्थिति में, के ओ एच एल्कोहली की उपस्थिति में, ठीक है, के ओ एच एल्कोहली की उपस्थिति में ये हमें हैलो एल्केन से एल्कीन के पास पहुंचा देती है, देख सकते हो, ठीक है। हमने एथिल ब्रोमाइड लिया तो हमें एथिलीन के पास पहुंचा दिया सी टू एच फोर, ठीक है। अगर हम यहाँ प्रोपिल ब्रोमाइड लेते तो हमें कहाँ पहुँचा था, प्रोपेन के पास। तो इसी तरह से आप क्या कर सकते हो, लगा सकते हो डिहाइड्रोहैलोजनीकरण अभिक्रिया। आप हैलो एल्केन से एल्कीन के पास पहुँच सकते हो, कैसे, के ओ एच एल्कोहलिक से क्रिया कराकर, ठीक है। देख सकते हो आपका एच और बी आर बाहर निकल गया, हाइड्रोजन हैलाइड बाहर निकल गया और आपका एल्कीन बन चुका है। तो भाई देख सकते हो ये थी आपकी डिहाइड्रोहैलोजनीकरण अभिक्रिया। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.